गुड मॉर्निंग वेलकम टु स्कूल लर्निंग आज हम क्लास एट एंसी आटी की भूगोल की पुस्तक का पहला लेशन संसाधन है उसे डिसकस करते हैं चलिए अब हम इस चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं जो की संसाधन है यहां दिया गया है कि मोना और राजू अपना घर साफ करने में अम्मा की मदद कर रहे थें इन सभी चीजों को देखो कपड़े बरतन अनाज कंगा सहत की बूतल किताबें इन में से परतेक उप्योगी है मोना ने कहा इसलिए यह महतपुर्ण है अम्मा ने कहा यह संसाधन है संसाधन क्या है अम्मा से राजू ने प्रश्न पूछा अम्मा ने बताया परतेक वस्तू जिसका उप्योगा वशक्ताओं को पूरा करने के लिए किया जाता है वो संसाधन है तो चलिए इसे हम सरल सब तो आपधों में समझते हैं कि संसाधन क्या होते हैं जिस तरीके से मोना और राजु घर साफ कर रहे हैं अपनी मा की सहायता कर रहे हैं उसी तरह आप भी अपने घर में अपनी मम्मी की सहायता करते होंगे संसाधन होते क्या हैं तो वे सारी चीज़े संसाधन हैं जो हम अपने घड़ों में उपयोग करते हैं जो हमारे लिए उपयोगी हैं तो घड़ में तो हम बहुत सारी चीज़ों को उपयोग करते हैं सब को पता होगा कि वो चीजे क्या-क्या हैं, कपड़े हैं, बर्तन हैं, अनाज है, कंगा है, सहत की बोतल, किताबे, आईना, पेन और फिर बहुत सारी चीजे, पैंसिल, रवर, हमारा बैग, ये सारी की सारी चीजे संसाधन होती हैं, किसली हैं क्योंकि हम इन्हें उपयोग क करते हैं, उनको हम संसाधन करते हैं, तो आप संसाधन तो समझ गए होंगे, आप चलिए आगे बढ़ते हैं, अपने चारो ओर देखिए और निरचन कीजिए, आप संसाधन के विविद प्रकारों को पहचानने में सक्षम होंगे, आप प्यास लगने पर जो जल पीते हैं, आप अपने घर में जिस वस्तू का विद्धुत का उप्योग करते हैं, स्कूल से घर पहुँचने के लिए उप्योग किया गया रिक्सा, पाठे पुस्तक जिसका उप्योग आप अध्यन करने के लिए करते हैं, यह सभी संसाधन हैं, आपके पिता ने आपके लिए नास्त जैसे की पानी, आटा या फिर गैस चुला, यह सारी की सारी चीजे संसाधन, उसके बाद हमारे घर में पंखे को चलाने के लिए, जिस विद्धूत का पड़ियोग हम करते हैं, वे भी संसाधन हैं, फिर उसके अलावा, जब हम स्कूल जाते हैं, तो हमें स्कूल जाते समय हम जिन चीजों का पढ़योग करते हैं बस रिक्सा या कुछ भी तो वे सारी की सारी चीजे संसाधन हैं और उसके अलावा जो पाठे पुस्तक हम पढ़ते हैं स्कूल में वो भी एक संसाधन है तो आप समझ गए होंगे कि संसाधन क्या है हमारे पास ऐसी चीजे आसपास की एकते हैं पेर है भवन है उसके बाद पुस्तक है उसके बाद अन है बहुत सारी ऐसे चीजे सरक वगेरा गारी वगेरा यह सारी की सारी चीजे क्या कहलाती है तो यह सारी चीजे संसाधन है अगर आप से कोई पूछता है तो आप आप आसानी से बता सकते हैं कि संसाधन होत पता ही है क्या होता है कन्गा हो गया आइना हो गया पलंग हो गया टीवी हो गया यह सारी का ऐसे अधिक सनसाधन नाब बता सकते हैं अब चलिए आगे बढ़ते हैं जल विद्दू तिरिक्सा सब्जियां और पाठे पुस्तक, सभी में कुछ ऐसा क्या है, उनमें से सभी वस्तूओं का उपयोग आपके द्वारा किया गया, इसलिए वे उपयोगी है, एक वस्तू अथवा पदार्थ की उपयोगी था, अथवा पड़ियोज था, उससे एक संसाधन बनाती है, अब यहाँ जानने योग कर सकते हैं, जो हमारे लिए उपयोगी होती है, जल, विदूत, रिक्सा, सबजियां, पाठे पुस्तक, यह सारी की सारी चीज़े हमारे लिए उपयोगी है, इसलिए यह क्या कहलाएंगी, संसाधन कहलाएंगी, अब राजू जो की आफी के जैसा एक बच्चा है, वो जानन कि अगर संसाधन है, तो वो सबसे पहले क्या होगा, उपयोगी होगा, उसकी कुछ न कुछ उपयोगी ताएं होगी, तभी वो संसाधन बनेगा, अब तो हम सरल सब्दों में समझ भी चुके हैं, कि संसाधन वही चीज़े होगी, जिसको हम उपयोग कर सकते हैं, और जो मुल्यवान नहीं होंगी ऊसंधान नहीं कहीं जाएंगा अब मुल्य क्या होता है मुल्य एक सब्द है जिसका अर्थ महत्व होता है कुछ नहीं होता है अगर हमारी प्रकृति में बहुत सारी धात्वे पाई जाती है तामबा लोहा सोना चांदी ये सारी की सारी चीज़े हमारे लिए इंपोर्टन्ट है लेकिन मान लिजिए कि एक खाली मैदान है और भी बहुत सारे ऐसे पत्थर के टुक्रे जिनका हम कोई उपयो समय के आर्थिक रूप से ही मुल्यवान हो सकते हैं आपकी घाड़ी लोन såकाज कोई वानिज्यक मुल्य नहीं है लेकिन यदि वे पेटेंट करने के उपरांत मेडिकल फ्रम द्वारा बेचे जाते हैं तब वे आर्थिक रूप से मुल्यवान हो सकते हैं हमारे घर में अगर तो वो हमें बताती है कि आप इन चीजों को ले लो तो आपकी तवे ठीक हो जाएंगी तो हम घड़ेलू निक्सों का पड़ियोग करके उस तमें तो अच्छे हो जाते हैं लेकिन यह पेटेंट नहीं खलाएंगे पेटेंट कहने का क्या आर्थ है कि पेटेंट यहां पर एक स वो हम खरीद रहे हैं पैसे देकर उसका एक मुल्य है और उसका कोई अविसकार किया गया है तो अगर दादी मा के निक्से अगर पेटेंट हो जाते तब वे संसाधन कहलाते लेकिन हम सिर्फ घड़ेलू निक्सों को ही संसाधन नहीं कह सकते हैं अब आसा करती हूं कि आप स इस समय मनुष्य से जन्म लिया होगा और धरती पर आया होगा तो धीरे धीरे उसने सारी चीजों के बारे में जानना सुरू किया होगा जैसे पानी का उपयोग क्या है घर कैसा होता है इसके अलाबा जैसे सोना चांदी हीरा मोती इन सब चीजों का मनुष्य तब पर्योग कर सकते हैं तो ये हमारे लिए संसाधन बन गई तो आप समझ गए हमगे की संसाधन सर्फ वही चीज़े बन सकती है जो हमारे लिए उप्योग है जिसका उप्योग हम कर पाते हैं सब्सक्राइज आगे बढ़ते हैं कि आवशकतां से संबन्धित हैं लोक स्वेंग prostu संसाधन मनुष्य को भी एक महत मुद्वन शंसाधन कहा जा सकता है क्योंकि उसका भी विए प्योग बहूत सारी चीजों कि घ्यान का भंद्व के हं कि वहीं बतला सकता है कि हम इन चीजों का पड़ियों का काइसे कर सकते है जिसका पड़योग मनुष्य करना जानता है तो ही तो वह संसाधन कहलाती है मनुष्य उसको पहचानना जानता है अगर मनुष्य नहीं होता तो इन संसाधनों का उपयोग कोई नहीं कर पाता और बस यह बेकार की चीजों की ही तरह होते तो मनुष्य है तो ही संसाधन है और संसाधन तभी बनेंगे जब मनुष्य उनका पड़योग कर सकेगा अब चलिए आगे बढ़ते हैं कि पड़ते खोज अथवाविस्कार से बहुत ही अनिक होजों आविसकार होते हैं आग की खोज से पका खाने की प्रक्रिया क प्रचरन हुआ जबकि पहिए कि अविसकार से अनंत पड़ी वहन की नवींतम विदियो का विकास हुआ जल विदुद बनाने की परधोकी ने तेजी से बैते वे जल से उर्जा उत्पन करके उसे एक महत्पुन संसाधन बना दिया अब एक सोचने वाली बात यह है कि जिस स आग की खोज नहीं किया था तो वह कच्चा मंस खाता था जानवरों की तरह अब इसके पीछे एक छोटी सी कहानी क्या है कि जब जंगल में आग लग गई तो बहुत सारे जानवर उसमें जलकर पक गया मनुष्य ने इनका स्वाच्च्चा खातों है यह काफी ज्यादा जब एक मनुष्य बहुत जादा सामानों को लाद कर ले जाता था कहीं पहार पे उचे उचे पहार उपर तो उस समय एक पत्थर पहार की ओर से घुड़क कर नीचे चला गया उसके घुड़कने से ही उन्हें पता चला कि हम इस तरीके से पहिय का विसकार कर सकते हैं तो यह यहां से पहिये का विस्कार होना शुरू हुआ और उन्हें आवाजाही में बहुत ज्यादा दिक्कते नहीं होती थी पहिये के विस्कार से उन्होंने धीरे-धीरे काट का विस्कार कर लिया काट उसमें ऐसा होता था कि लकड़ी का बना होता था उसमें पहिये जो होते थे व सब्दावली दी गई है परधो की किसी कौसल करने अथवा वस्तू बनाने में नभीनतम ज्ञान का अनुप्रयोग परधो की कहलाता परधो की होता क्या है कि अगर हम कोई चीज बना रहे हैं और मेरे पास नया ज्ञान है और वो किसी चीज को आसान कर देती है तो हम उसे संसाधन को समझ चुके होगे कि कौन चीज संसाधन है और कौन चीज नहीं है तो यह अम्मा की सूची दी गई यह में जो चीज अस पर आप टिक लगाएंगे और जो चीज नहीं है उस पर आप क्रॉस करिए तो आप देख सकते हैं यहां पर बहुत सारे सूती वस्तर हैं ल चलिए आप संसाधनों के प्रकार के बारे में जानते हैं कि संसाधन के प्रकार क्या होते हैं सामाने संसाधन को प्राकृतिक मानब निर्मित और मानव में वर्गी कृत किया गया मतलब संसाधन को तीन वर्गों में बाटा गया एक प्राकृतिक जो मानव में जो मानव बनाता है और मानव इसे क्या करता है अलग लग वर्ग में विभादित किया गया अब चलिए सबसे पहले जानते हैं प्राकृतिक संसाधन के बारे म अब प्राकृतिक संसाधन को किसी भी तरीके संसोधन नहीं किया सकता है, हम उन्हें वैसे ही लज़े कि वायू इसे हम बदलाओं नहीं कर सकते हैं, वैसे ही सांस लेते हैं, हमारी नदी उसका जल हम लोग पीते हैं और बाकी सारी चीज़ों में भी उसका पड़ियोग करते है असके बाद प्रकृति से हमें बहुत निस्तुल्क हार मिले तक पाणिक पाने मिलें हमें पानी का पैसेा नहीं देजय सेुज़त एंब वहाइईो का कि में हैरे जाती हैं नवी कर्णिये संसाथन को पहले समझ लीजिए नवी कर्णिये संसाथन रुस्री घृता से नवी निक्रित अथवा पुना पूर्थी हो जाते हैं और इसमें कुछ असिमित हैं जो उन पर मानव्य क्रिया कलापों का प्रभाब नहीं पड़ता जैसे की सूरज यानि समस्या बन गया देखें नवी कर्णिये संसाथन क्या हैं जो हमको प्रेकृती से वापस प्राप्त हो जाते हैं जैसे की मान लीजिए कि सूरज हमको डेली आकट प्रकास देता है और फिर चला जाता है मतलब हर दिन हम इसको ले सकते हैं हवा हमको हमेशा मिलती है और पानी पानी पहले हमको बहुत सारी मिल सकती थी लेकिन आजकल बढ़ती जन संख्या के कारण यह अपढ़्याप्त होते जारी है मतलब ऐसा भाविश्य में है कि पीने वाला जल बहुत कम प्राप्त और जन संख्या बढ़ रही है तो पीने वाला जल तो सीमित है हमारे पास अगर जन संख्या बढ़ती है तो बहुत सारी जन संख्या बढ़ते बढ़ते इस पीने वाले जल पढ़ी निर्वर हो जाएगी अब जन संख्या जितनी है और पीने का जल क्या है बहुत ज्यादा कम है तो हो सकता है कि भविश्य में हमें जल की दिक्कते हो सकती है ऐसा इसलिए क्योंकि मनुष्य अपनी बहुत सारी किरिया का लाप उसे जल को दूसित करता आ रहा है तो आने वाले समय में जल हमारी एक समस्या भी बन सकता है अब चली अनवी करनी है स्रोत के बारे में जानते हैं वे संसाधन जिनका भंडार सिमित है भंडार के एक बार समाप्त हो जाने के बाद हमें फिर से नहीं मिल सकते और मिलते भी हैं तो इसमें बहुत वर्स लग जाते हैं यह अवधी मानव जीवन की अवधी से बहुत अधिक है इस प्रकार संसाधन अनवी करनी होते हैं कि कोईला पैट्रोलियम और प्राकृतिक गैसे के उधारन है प्राकृतिक होते हैं लेकिन से बहुत ज्यादा वर्स लग जाता है जितना मनुष्य का जीवन नहीं हो सकता है मान लीजिए कि आज अगर आपके पापा पैट्रोलियम या कोईला का पढ़ियोकर रहें किसी कारण समाप्त हो जाएगा तो आने वाले भविसमें हो सकता है कि हमको ना मिले या फिर हमारे जो आगे जाने वाले वनसज होंगे उनको मिल सकता है मतलब इसमें काफी जादा वक्त लग सकता है जैसे की हजार साल भी लग सकते हैं किसी जीवासमन को प्राप्त होने में तो कोईला और पैट्रोलियम बनाने के हाजारो करोडों वर्स लग सकते हैं इतने समय में इंतिजार करणा मुश्किल हो सकता है अगर हम इसको बचाना, चाहते हैं तो हम इसका उपयोक कम करें संसाधन का भंडार क्या है क्योंकि उपलब्ध जो है मात्रा तूर्व 339 नहीं ही यह बढ़ेगी नहीं जो मानब के द्वारा बनाये जाते हैं हम इसे आसानी से समझ सकते हैं कभी-कभी प्राकृतिक संसाधन तब बन जाते हैं जब उनका मुल्य रूप से बदल दिया जब लौ एसक उस समय तक संसाधन नहीं थे जब लोगों ने उसका लोहा बनाना नहीं सीखा था प्राकृतिक संसाधन का उपयोग पूल, सरक, मसीन और वहन बनाने में करते हैं यह प्राकृतिक संसाधन होते ते लेकिन जैसे मनुष्ञे ने लोहा पड़योग बहुत सारे औजाड़ों में कर लिया पूल बनाने में कर लिया, छेनी, हतोरी, इन सब चीज़ों को बना लिया, उसके बाद हम क्या देखते हैं कि जिस घर में हम रहते हैं, वो ख़र लकडी, सिमेंट, बालू, पत्थर, ये सारी चीजों का बनाऊँ तो ये बालू, पत्थर जो हैं, ये कहां से आता है, तो ये हम करके सीखें यहां दिया गया है कुछ नवी करनी है संसाधनों के बारे में सोचिए और बताइए कि किस प्रकार संसाधन का अधिकुपयोग करके उनके भंडारन को प्रफावित कर सकते हैं यह आपके ऊपर दिया गया है कि जितने भी नवी करनी है संसाधन जैसा कि आपको बत जितनी ज़रुवत हो तनी और शक्ता के अनुसार पढ़े के एल्वाब जल की बरवादी उती है तो डूनिया में लो fan milk की खूल अचिए तो अगर हम पानी की बरबादी को रोगे और पानी को परदूसित ना करें तो हम आगे तक अपनी नवी करने संसाधन को बचा कर रख सकते हैं मानब संसाधन लोग और अधिक संसाधन बनाने के लिए प्रकृति का सबसे अच्छा प्योग तभी कर सकते हैं जब उनके पास ऐसा घ्यान हो और आओ कुछ करके सिखे पांच निर्मित संसाधनों की सुची बनाना है और अपने चारो और देख सकते हैं ये तो आप फटा पांच चुछ आप से कितना भी पूछा जाएगा तो आप आसानी से बता दीजिएगा की मानमर में संसाधन होते क्या हैं जैसे कि यहां पे कुछ दिया गया है चित्र में हम उनको समझते हैं कि यहां पे चित्र है पढ़े और मनकरे मनुष्य एक दूसरे पर निर्भड है क जुड़ी विविएन समस्या और अन को बढ़ाने के उपाए कर से किसान है पूरे देश में बहुत सारे किसान होंगे वह हम सब के लिए अगर किसान अन न उपजाते हैं तो हम खाएंगे पीएंगे क्या अब यहां पे देखिए यह क्या दिया गया है कि जब यह सब ग्यान किसान निर्वर है ना सिच्छित लोगों पर अब चली आगे पढ़ते हैं यहां पर दिया गया है कि सुखे के कारण फसलों के विनास में क्या इसका समधान निकाल सकती हो न्यूज पर के इडिटर होते हैं वह हमारी समस्याओं को दूर दूर तक पहुंचा देशान की समस् पर दिखाया जाता है इसका कारण क्या है कि अगर मान लिजिए कि इस सब चीजों को हम पढ़ेंगे तो इन सब चीजों का हल जरूर निकलेगा उसके बाद जैसे कि यहां आप देख रहे हैं कि पेपर में छपा सुखे के कारण फसलों का विनास क्या मैं इसका समधान निका सकती हो तो दूसरे जो इससे संबंधित व्यक्ति हैं उन्होंने पढ़ा और इसका नियोजन निकाल कर इसका हल बता कर उनका हल समधान आसानी से निकाल दिया आप आगे देखिए कि यहां लिखा गया है कि आप जानते हैं मानव संसाधन से तात्य पर लोगों की संख्या औ हैं जो भौतिक पदातों को मुल्यवान संसाधन बनाने में सहायक है मान लीजे जो हम मनुष्य हैं हम भी संसाधन कहलाते जरूर है लेकिन कब अपनी बुद्धी का पड़ियोग करके उन वस्तूओं को अपयोग अपनी अवशक्ताओं के लिए करते हैं तब वे संसाधन का अच्छा उपयोग मालvenidos है मानने व्यक्ति सिश्चित नहीं होतात घृषित क्या वह जान पाता कि हीć क्या जान पाता कि हीरा हमारे मुल्यवान है सब्स्क्रों अगरें जल को नहीं बचाएंगे तो अपयों सब्सक्राइक करना होगा तो इसके लिए मन लगाकर पढ़ना होगा अपनी बुद्धी को बढ़ाना होगा तभी हम अन्य विज्ञानी को की भाती सोच सकते हैं जान सकते हैं कि मानप संसाधन होते कैसे हैं चली आगे बढ़ते हैं कि संसाधन संदक्षन क्या है मोना ने एक बुरा सपन देखा और उसने देखा कि प्रिथिवी प टने में बाड़े में मा ने पुछा, क्या शच में हो सकता है? मा ने उत्तर दिया. हाँ, हम नभी करने हैं, संसाधनों के पती सतर्क नहीं रहें, तो बहुत ही होती दोलर्भ हों सकते हैं और और नभी करने हैं संसवादनी स्टर्क हों जाँगे। राजु ने पूछा, संसाद्धों के संनक्ष्ण में नेक तरीके हैं पर्तेक व्यक्तिव भोग को कम करके वस्तूओं के पुनाशक्रन और पुनाव उप्योग द्वारा योगदान दे सकता है यह एक विविंता बनाता है क्योंकि सभी जीवन एक दूसरे से जुड़े हैं उस साम बच्चों को उनके मित्रों ने पुराने समाचार पत्रों के व्यर्थ वस्तूरों तथा बास की डंडियों से लिफाफ्य और खड़ीदारी के थैले बनाने मोना ने कहा कि हम इन सकता है कागश बनाने के लिए बहुत से पेरों को काड़ दिया जाता है अब आप ही के जैसी एक बच्ची है जिसका नाम मोना है आप भी अपने देख सकते अगर विद्याले में पढ़ाया जाए तो हम भी अपने प्रकृति के बारे में सजग हो सकते मोना ने एक बुड़ करेरे डाल देता है मवश्यों को धोता है कपड़े को थोता है तो इस तरीके से जल गंदा होता है वायू भी परदूसित होता है जब मोटर कारी चलाता है उससे निकलने वाले धूए ऐसी बहुत सी चीजे हैं जिसके कारण मानब नित प्रति दिन पढ़्यावरन को क 안돼 है जएसे कि चीजों से हमारा पडूसित होता है और जो चाण मत वापससर कर सकते हैं तो उसकी जगां कख़र से बने काघश का पड़ियोग करें बच्चों को स्कूल में अक्टिविटी के द्वारा जो है ने बैक से ब्लक इसक black आ होना के लोगों कर सके कुए इसमें कु बेकार का स्वीच ओन उसको देखिए वह बंद कर देना कि व्यर्थ का पंखा न चले व्यर्थ का बलव न जले इसे हम बिजली की बचत कर सके कि यह साधी चीज नवी करनी है अगर हम इनका परयोग व्यर्थ में करते हैं तो भविस्ते में हमें यह नहीं मिलेंगे इस बच्चे को देखिए यह भी कुछ कर रहा है और यह बच्चा जो है वह पानी की बढवादी को बंद कर रहा है यह थैले बना रही है घर के चीजों से आप भी बना सकते हैं पेपर स चीज दी गही है सब्दा वली उसको हम समझते की सतत पोशन यह विकास किया तो संसार्नों को साब्धानी पुर्व को प्यों किजिए ताकि न केवल वर्तमान पीडी की अपितु भावी पीडियों की भी अवशक्ता हैं पूरी होती रहे मतलब सतत पोशन यह विकास का कीजिए कि जिस जगह हम इनका पर्यों कर सके उसे कम करें जिस जगह हमें पैदल जाने की अवशक्ता हैं वहां गारी का पर्योग ना करें तो इस तरीके से हम पैट्रोल की बचत कर सकते हैं ताकि वह आने वाली पीडी के लिए बस सके उसके बाद जो गया जो हम उपयोग क करें जिस जगह उपियों को बस उतना ही करें ताकि हम आने वाले भविश्य के लिए उन चीज़ों को बचाए रख सकें अब आगे चली आगे पढ़ते हैं कि मैं ध्यान रखूंगा कि मेरे घर में विद्धूत जो है यानिकी इलेक्ट्रिसिटी वह बेकार का ना जले मुस्त बहुत सारे बच्चों ने अपने आस पर उसमें जाकर एक कारिक किया जिसमें कि हम व्यर्थ की बिजली नहीं जलने देंगे व्यर्थ का पानी नहीं बहने देंगे जितनी जरूरत हो तनी ही करेंगे अगर हम आज बूंद नहीं बचाएंगे जल कि तो हमें आने वाले दिन अगर हम छोटे-छोटे बचे इन कारियों को करेंगे तो जाहिर जिवात है कि बड़े भी हम से सीख सकेंगे सभी नभी करनिये संसाथ उनके उपयोग जो है वो सतत पोशनिये होते हैं और यह हमारा करतव्य है कि हम अमारी प्रित्वी अपने पर्यावरन को बचा कर रख सकें प्र इपने के बचे उसे और व्भी नहीं से सीह को करेंगे तो बड़े भी उनहें सीख सकेंगे जीवन के सभी रूपो का आदर और देख भाल करना है मानव जीवन की गुनवन्ता को बढ़ाना है प्रित्वी की जीवन सकती और विविता का सनक्षण करना है प्राकृतिक संसादनों के हैरास को कम से कम करना है पड़steалиबरन के प्रति व्यक्तिकत व्यवहर और अभ्यास में पडिवर्तन कर ना है और समुदायो कու अपने पड़। आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस को लाइक सब्सक्राइब और सेयर करें और कमेंट भी करें बेल आइकन को दबा दे ताकि नोटिफिकेशन अन कर ले अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू